दोस्तों, tata steel की बात करें तो यहाँ पे कुछ बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है, जिनको एक एक करके हम डिस्कस करने वाले हैं। tata steel जो टाटा ग्रुप की सबसे शानदार कंपनी है, यहाँ पे tata power के साथ में इन्होंने एक बड़ी डील को अंजाम दिया है और यह सबसे शानदार डील है इनकी। अब आप देख ही सकते हो कि tata steel लगातार अपने बिजनेस में तेज़ी से आगे बढ़ रहे, लगातार बहुत सारे डिसीजन लिए जा रहे हैं। सत्ताईस सौ करोड़ रुपए की फंड रेजिंग की जा रही है, जिससे आने वाले समय बहुत सारे प्रोजेक्ट है जो कंप्लीट करना चाहते हैं कंपनी, अपनी कैपेसिटी को एक्सपांड करना चाहते हैं, जो होता हुआ दिखाई देगा। तो क्या इस समय tata steel में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? क्या यह आने वाले समय में फिर से फोर डिजिट में जा सकता है जो स्प्लिट के पहले था? दूसरी तरफ अगर हम tata power की बात करें तो यहाँ पे ज़बरदस्त टारगेट निकल के आ रहे हैं। tata power जो ग्रीन एनर्जी सेक्टर में बहुत तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा रही है और जिस तरह से सरकार का सहयोग मिल रहा है इस सेक्टर को, क्या tata power भी कमाल करेगा और आने वाले समय क्या ये भी वन थाउजेंड का टारगेट दिखा सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी लगभग बारह साढ़े बारह बजे का टाइम है। tata steel के स्टॉक की बात करें तो 155 पर ट्रेड करा है, जहाँ पे 1.77% की तेजी देखने को मिल रही है। वैसे सुबह शुरुआत तो फ्लैट हुई थी एक सौ बावन पर और जो हाई है दिन का एक सौ पचपन है और बिल्कुल उसी हाई प्राइस के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। काफ़ी अच्छी खरीदारी की संभावना यहाँ पे दिखाई दे रही है। काफ़ी शानदार प्रदर्शन करता हुआ स्टॉक दिखाई दे रहा है। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो 20 मार्च को स्टॉक 145 के आसपास था, जहाँ पे 2.1% की गिरावट हुई। 21 मार्च की बात करें तो स्टॉक की क्लोजिंग 150 के आसपास रही, जहाँ पे 3.1% की तेजी बनी। 22 मार्च को स्टॉक आ गया 151 के आसपास, जहाँ पे 1.1% की फिर से अच्छी तेजी देखने को मिली। 26 मार्च को क्लोजिंग 152 के आसपास थी, जहाँ पे 0.4% की तेजी बनी। और 27 मार्च की बात करें तो क्लोजिंग 152 के आसपास रही, जहाँ पे 0.2% की तेजी बनी। तो भले ही तेजी थोड़ी कम हो, लेकिन पिछले चार पाँच ट्रेडिंग सेशन से यहाँ पे पॉजिटिव क्लोजिंग हो रही है। ये काफ़ी बड़ी अच्छी खबर है इसके लिए। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, tata steel ने 2700 करोड़ के एनसीडीएस जारी किए हैं। यह फिक्स रेट अनसिक्योर्ड रिडीमेबल जो रेटेड अनसिक्योर्ड आप देख सकते हो कि ये बॉन्ड्स है। और यहाँ पे जो जानकारी दी गई कि इसकी जो इंटरेस्ट रेट जो प्रोवाइड की जा रही है वो seven point seven nine percent है और इसकी जो अलॉटमेंट हुई है वो देख सकते हो कि बी एस ई लिमिटेड के ऊपर 26 मार्च 2024 को हुई है। तो देख सकते हो कि 27 मार्च 2024 को इसको अप्रूव कर दिया गया है। अलॉटमेंट की जाएगी करीब टू लैख सेवेंटी थाउजेंड। यहाँ पे देख सकते हो कि एनसीडीएस की, जिसकी जो फिक्स रेट जो रखी गई है seven point seven nine percent है। तो यहाँ पे इस एनसीडीएस की जो फेस वैल्यू है वन लाख रुपीज़ पर एनसीडीएस है और आप देख लो कि इसके माध्यम से सत्ताईस सौ करोड़ रुपये की फंड रेजिंग कंपनी करेगी। तीन साल का इसका टेन्योर है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से बीएसई लिमिटेड के माध्यम से इसका अलॉटमेंट हुआ है और आप देख सकते हो कि आने वाले समय इससे कंपनी अपने कारोबार को तेज़ी से आगे बढ़ा पाएगी। अब यहाँ पे tata steel को लेकर लेटेस्ट टारगेट निकल के आ रहे हैं। tata steel के लिए जो ब्रोकेज हाउस है वो बुलिश है और उन्होंने जो फर्स्ट टारगेट यहाँ पे दिया है वो देख सकते हो कि यहाँ पे 170 के आसपास है। तो 170 के आसपास यहाँ पे पहला टारगेट है। सेकंड जो टारगेट 180 का है और जो थर्ड टारगेट निकल के आ रहा है 190 के आसपास है। तो 150 के आसपास खरीदारी करनी चाहिए, आपको 190 का टारगेट देखने को मिल सकता है। तो शॉर्ट टर्म जो टारगेट है वो 160 के आसपास है और स्टॉप लॉस आपको 148 का लगाना है और फिर इसमें खरीदारी करनी है, तो आपको 160 का शॉर्ट टर्म टारगेट देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। tata steel ने यहाँ पे एक बड़ी अचीवमेंट की है। tata steel ने इसकी अनाउंसमेंट की है, उनकी घोषणा हुई है कि यह इंडिया बिजनेस लॉ जर्नल ने tata power के साथ उनकी 966 मेगावाट राउंड द क्लॉक यानी आरटीसी ग्रुप कैप्टिव डील को 2023 की एक शीर्ष डील की सूची में डाल दिया, यानी 2023 की सबसे शानदार डील इसको एक तरह से नवाजा गया। तो ग्रुप कैप्टिव योजना के तहत ये भारत की सबसे बड़ी औद्योगिक round the clock hybrid renewable परियोजना में से एक है। और इसे tata power renewable energy limited की जो सब्सिडीज कंपनी है टीपी वर्धमान सूर्या द्वारा कंप्लीट किया जाएगा। तो ये जो मेगा डील हुई है tata steel और tata power के बीच में, यह क्लीन एनर्जी सेक्टर में, ग्रीन एनर्जी सेक्टर में एक बड़ा कदम होगा tata steel के लिए। आने वाले समय में कंपनी अपनी ग्रीन एनर्जी के पोर्टफोलियो को तेज़ी से आगे बढ़ाएगी और अपना पूरा जो कारोबार है वो ग्रीन एनर्जी के माध्यम से करने की प्रतिबद्धता जताई है tata steel ने। तो यहाँ पे इंडिया बिजनेस लॉ जर्नल की तरफ से इनको एक बड़ा सम्मान दिया गया है। अब एक जो बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, टाटा ग्रुप की तरफ से एक बड़ा IPO लाने की प्लानिंग चल रही है। तो पिछले दो दशकों से नवंबर 2023 में टाटा ग्रुप का कोई IPO आया था जो अभी वो टाटा टेक्नोलॉजी के ऊपर आया था और काफ़ी ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिला था, लोगों को काफ़ी शानदार लिस्टिंग भी हुई थी और अब IPO फिर से लाने की तैयारी कर रहा है टाटा ग्रुप। यहाँ पे टाटा ग्रुप की तरफ से जो खबरें निकल के आ रही है कि होल्डिंग कंपनी टाटा सन्स के स्ट्रेटेजिक मूव का उद्देश्य वैल्यू अनलॉक करना है, भविष्य की वृद्धि को बढ़ावा देना है, चुनिंदा निवेशकों को एग्जिट ऑप्शन भी देना है। उन्होंने कहा है कि Tata capital, Tata Autocomp system, Tata passenger electric mobility, big basket, Tata digital, Tata electronics, Tata housing, Tata batteries उन कंपनियों की सूची में शामिल है जो कैपिटल मार्केट में आने को तैयार है। तो आने वाले इसमें टाटा ग्रुप की बहुत सारी कंपनियों के IPO की संभावना बन रही है, जिससे जो इन्वेस्टर है उनको एग्जिट का मौका मिले। तो जल्द ही टाटा ग्रुप का एक और नया IPO आने की तैयारी हो रही है।
अब टाटा ग्रुप की तरफ से जो कहा जा रहा है कि 20 या 25 साल पहले शुरू किए गए बिजनेस अब ग्रोइंग फेज में है, मोनेटाइजेशन होने की स्थिति में है। साथ ही टाटा सन्स के साथ चर्चा में स्पेसिफिक कंपनियों द्वारा कैलकुलेटेड डिसीजन लिए जा रहे हैं और ये तो एक उद्देश्य के लिए होगा। मौजूदा निवेशकों को बाहर निकलने का मौका मिलेगा, वैल्यू अनलॉक करने का अवसर मिलेगा। फिलहाल इसकी कोई समय सीमा नहीं है कि कब तक IPO आएगा, लेकिन टाटा ग्रुप के IPO आने की तैयारी दिखाई दे रही है। अब tata power की बात कर लेते हैं तो अभी समय लगभग साढ़े बारह के आसपास का टाइम है। स्टॉक 395 के ट्रेड कर रहा है आसपास, जहाँ पे 1.91% की शानदार तेजी, 2% के आसपास की तेजी देखने को मिल रही है। वैसे इंट्राडे में नए 398 का जबरदस्त हाई भी बना है, यानी फिर से स्टॉक 400 को टच करने को दिखाई दे रहा है। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो 20 मार्च को स्टॉक 379 के आसपास है, जहाँ पे 0.9% की गिरावट हुई। 21 मार्च को देखें तो 392 के आसपास स्टॉक आ गया, 3.2% की शानदार तेजी के साथ। 22 मार्च की बात करें तो क्लोजिंग 390 के आसपास है, जहाँ पे 0.4% की गिरावट हुई। 26 मार्च की बात करें तो 390 के आसपास क्लोजिंग थी, 0.2% की यहाँ पे फिर गिरावट हुई। और 27 मार्च की बात कर ले तो 388 के आसपास स्टॉक आया, जहाँ पे 0.4% की गिरावट हुई। पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से यहाँ पे कुछ निगेटिव क्लोजिंग होती है, लेकिन आज स्टॉक में माहौल फिर से पॉजिटिव बना है। मार्केट एक्सपर्ट बहुत ज़्यादा बुलिश दिख रहे हैं इस समय tata power को लेकर। फिलहाल market cap one lakh twenty six thousand seven hundred seventy five crore तक पहुँच चुका है। काफ़ी तेज़ी से इसका मार्केट कैप बढ़ रहा है। अब एक्सिस सिक्योरिटीज़ की तरफ से राजेश पालवे ने यहाँ पे खरीदारी की सलाह दी है और यहाँ पे देखें कि ये जो उसका रजिस्टेंस है इमीडिएट वो 400 का है, इसको पार करते ही स्टॉक 425 और 430 के टारगेट दिखा सकता है। तो स्टॉप लॉस 392 का लगा के खरीदारी की सलाह दी जा रही है 430 के टारगेट के साथ में। दूसरी तरफ टिप्स टू ट्रेड के ए आर रामचंद्रन के हिसाब से देखें तो यहाँ पे इसका जो सपोर्टर दिख रहा है वो 384 के आसपास है, रेजिस्टेंट 400 का है। एक बार 400 को पार करें तो 422 का टारगेट देखने को मिल सकता है। और आनंद राठी के जिगर एस पटेल के हिसाब से देखें तो सपोर्ट 390 के आसपास है, रेजिस्टेंस 400 का इसको पार किया तो 420 और फिर देख सकते हो कि 430 के टारगेट देखने को मिल सकता है। यानी फिलहाल जो ट्रेडिंग रेंज है वो 380 से 430 के बीच की है। खरीदारी की सलाह आनंद राठी की तरफ से। और दूसरी तरफ देखें तो जो एमडी और सीईओ है प्रवीर सिन्हा, उनका कहना है कि tata power के लिए जो संभावना पॉजिटिव बनी हुई है, जो इलेक्ट्रिसिटी पिक डिमांड है समर सीजन में वो 8 से 9% की ग्रोथ दिखा सकता है। तो काफ़ी शानदार यहाँ पे तेज़ी की संभावना बनी है। जो पिक डिमांड है वो 260 गीगावाट तक जा सकती है और ऐसे में जो बिजनेस है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई देगा, काफ़ी शानदार प्रदर्शन करता हुआ दिखाई देगा। और कंपनी लगातार कोशिश करिए अपनी कैपेसिटी को एक्सपैंड कर रहे, पावर प्लांट फुल कैपेसिटी से इस समय काम कर रहे हैं और ग्रीन एनर्जी में भी कंपनी तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा रही है। यानी कुल मिला के बहुत बड़ा मौका है आने वाले समय tata power के लिए। एक बड़ी गुड न्यूज और निकल के आ रही है, tata power ने एक बड़ा अचीवमेंट किया, इनको एक अवार्ड दिया गया है, बेस्ट एम्प्लॉयर 2023 के लिए अवार्ड दिया गया है। ये कैन सेंटरिंग की तरफ इंडिया की तरफ से इनको अवार्ड दिया गया है। ये एक्सेलेंस सीनियर ऑफिसर, ऑफिसर की तरफ से जो रहे अवार्ड दिया गया है। तो ये अवार्ड इसलिए मिला है क्योंकि ये अपने एम्प्लॉयज़ को लेकर बहुत ज़्यादा उनके ध्यान रखे, उनके हर तरह के हेल्थ के लिए उनके लाइफ स्टाइल को किस तरह मेंटेन किया जाए, किस तरह से उनको आगे बढ़ाया जाए, उसको लेकर ये बेस्ट एम्प्लॉयर 2023 का अवार्ड दिया गया है। ये एक बड़ी अचीवमेंट है। तो कुल मिला के tata steel हो या tata power, दोनों ही स्टॉक में खरीदारी का मौका है और ये दोनों स्टॉक बहुत मजबूत लग रहे हैं। आने वाले समय में वन थाउजेंड के टारगेट ये दिखा सकते हैं, यानी tata power के अंदर भी वो पोटेंशियल है कि अगर आपको उसको दो तीन साल के लिए होल्ड कर दो, ये वन थाउजेंड का टारगेट दिखा सकता है। और tata steel भी कम से कम पाँच से छः सालों में आने वाले समय ये वन थाउजेंड का टारगेट दिखाने की ताकत रखता है। तो निवेश का जरिया बनता है टाटा ग्रुप के इन शेयरों में। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.